नमस्कार दोस्तों, मैं sonu और आप देख रहे हैं technical sonu tech channel. दोस्तों आज मैं आपको Bathroom वाले एरिया में और Toilet वाले एरिया में PVC Swr pipe को प्रॉपर तरीके से फिट करना सिखाऊंगा। Toilet वाले एरिया में दोस्तों ये पाइपलाइन को कैसे फिट किया जाता है, उसमें कमोड का पॉइंट या फिर इंडियन सादा सीट का पॉइंट कैसे बनाते हैं, साइड वाले वाल से कितना रखना है, पीछे वाले वाल से कितना रखना है और Bathroom वाले एरिया में दोस्तों किस जगह पे पॉइंट दें ताकि जो है किसी भी प्रकार का दिक्कत ना आए, स्लोप कितना रखेंगे, ये सब की पूरी कंप्लीट जानकारी दूंगा। एक एक पॉइंट को मैं आपको आज एक्सप्लेन करूंगा, इसलिए आप लोग इस video को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे भी क्लिक कीजिए ताकि मेरी आगे आने वाली सभी नई video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। तो अब चलिए दोस्तों Bathroom में और Toilet वाले एरिया में PVC Swr pipe को मैं आपको फिट करना सिखाता हूँ। देखिए अभी यहाँ पे जहाँ पे मैं खड़ा हूँ दोस्तों, ये Bathroom वाला एरिया है, यहाँ पे पीछे Bathroom दिखाई दे रहा है और ये जो है Bathroom का एंट्रेंस है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ पाइप Fitting हुआ है, एसडब्ल्यूआर का पाइप है, पारस ब्रांड का ये एसडब्ल्यूआर पाइप है। तो ये पाइप को फिट करने से पहले इसका खड्डा कैसे बनाते हैं इसका video मैं आपको दिया था, video के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, अभी जाइए क्लिक करके उसको आप देख सकते हैं। पहले उसको देखिए, उसके बाद फिर इसको देखिए, प्रॉपर तरीके से समझ आएगा। जो बेसिक पॉइंट है दोस्तों, एक एक पॉइंट को मैं उस video में आपको एक्सप्लेन किया हूँ। ठीक है, मेन मेन जो पॉइंट है दोस्तों वो इस video में मैं आपको कवर करूंगा। पाइप Fitting दोस्तों यहाँ पे हो गया है, मैं आपको बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर सकूँ इसलिए यहाँ पे मैं ये पाइपलाइन को पूरा बिछा दिया हूँ। ठीक है, हर जगह पे बेटर तरीके से आपको एक्सप्लेन करने के लिए एकदम लास्ट पॉइंट पे मैं ले चलता हूँ। ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट जो है दोस्तों यहाँ पे पाइप Fitting का वो ये है, इस Bathroom से स्टार्ट होता है और आगे उधर की तरफ जाता है। टैंक जो है दोस्तों, जो स्टोरेज टैंक है वो उधर ही है, नाली भी उधर ही है। तो चलिए सबसे पहले वहाँ से ही मैं आपको दिखाता हूँ, तब आपके समझ में आएगा एक एक पॉइंट। अब देखिए दोस्तों मैं एकदम लास्ट पॉइंट पे आ गया हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे ये जो दिख रहा है ये स्टोरेज टैंक है। ठीक है, और जो पाइपलाइन निकल रहा है दोस्तों, ड्रेनेज पाइपलाइन वाला, Sewer pipe वाला, ये देखिए यहाँ पे निकल रहा है। ये जो दोस्तों ये राइट साइड वाला जो दिख रहा है ना, ये ड्रेनेज पाइपलाइन है। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको मैं नाली में ला के डाल दिया हूँ। ठीक है, उसके बाद ये वाला जो है दोस्तों ये सीवर पाइपलाइन है, सॉयल लाइन है, Toilet वाला पाइपलाइन ये है। अब देखिए यहाँ से ये वाला निकल रहा है, दोनों पाइप इस तरह से निकल रहा है। यहाँ पे एक वाई दिया हूँ, वाई दी के एक 45 दे के यहाँ पे इस तरह से मैं एक पाइप को खड़ा किया। ठीक है, ये जो है रास्ता बनाया गया है ऊपर के लिए, और अगर ऊपर अभी नहीं बनता है तो यहाँ पे ये गैस जाली लगेगा, गैस का काम करेगा। आपको यहाँ से ये टैंक से गैस लाइन को अलग से निकालने की ज़रूरत नहीं है, आप Bathroom के अंदर भी खड़ा कर सकते हैं, यानी कि जहाँ भी आपको स्पेस मिलता हो वहाँ पे आप ये पाइपलाइन को खड़ा कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से इसको मैं खड़ा किया, और ध्यान रखना है यहाँ पे 90 डिग्री का टी नहीं यूज करना है, क्योंकि अगर ये लाइन आप ऊपर ले रहे हो, ऊपर Toilet बनवा रहे हो, तो जो भी कचरा आएगा ना वो सीधा नीचे आएगा। ठीक है, ऐसे में क्या होगा कि वो जो कचरा होगा वो पीछे भी बैक भी मार सकता है, इसलिए यहाँ पे ये आप वाई टी का यूज करिए। आप देखिए ऊपर से जो भी आएगा वो सीधा स्लिप करते हुए आगे बढ़ेगा और जो यहाँ से आ रहा है नीचे से दोस्तों Bathroom के अंदर से वो सीधा यहाँ से आके इधर आएगा। तो दोस्तों ये है सीवर पाइपलाइन। अब इस तरह से आता हुआ दोस्तों ये चला गया है, ये जो स्टोरेज टैंक है इसके अंदर, ये देखिए यहाँ पे इसको मैं डाल दिया हूँ, ठीक है। लेवल कितना रखना है इसका और ओवरफ्लो का अभी मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद देखिए अब पाइप के ऊपर पाइप ये चढ़ रहा था, क्रॉस करने के लिए इसको मैं डाउन कर दिया। देखिए डबल फोर्टी फाइव लगा के इस तरह से इसको डाउन किया गया है। डायरेक्शन इसका उल्टा नहीं रखना है, यानी कि जॉइंट आपको उल्टा नहीं करना है एस डब्ल्यू आर पाइप का। इसमें एक ही तरफ सॉकेट होता है तो ऐसे भी आपको पता लगेगा जॉइंट उल्टा नहीं होगा इसका। देखिए यहाँ पे इस तरह से आगे लेके इसको मैं दे दिया हूँ यहाँ पे नाली में, ठीक है। ये देखिए अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए आप ओवरफ्लो वाला जो है लेवल कैसे रखेंगे, इसको कितना नीचे रखेंगे और ओवरफ्लो वाला जो निकल रहा है दोस्तों इस टैंक का उसको कितना रखेंगे, दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए पाइप के ऊपर से मैं मेजर कर रहा हूँ, यहाँ पे इसका जो टॉप है ना यानी कि छत इस टैंक का एक फीट आ रहा है, ठीक है। अब ओवरफ्लो कहाँ से निकलेगा वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे तीन पार्ट में बना है ये जो स्टोरेज टैंक है, एक यहाँ पे है, उसके बाद दूसरा वहाँ पे है, लास्ट वाला जो है वो ओवरफ्लो है। आइए वहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे दोस्तों एक होल दिखाई दे रहा है, ये देख रहे हैं ना आप होल जो है, तो यहाँ पे ये जो है ना ये ओवरफ्लो के लिए डाला गया है। और नाली का जो लेवल है दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे है और इससे दोस्तों ये काफ़ी ऊपर है, ठीक है। तो वहाँ पे मैं आपको दिखाया था जो मैं Bathroom से पाइप निकाला था दोस्तों वो बारह इंच आ रहा था, यानी कि एक फीट आ रहा था। और इसको मैं देखूँ अगर तो देखिए यहाँ से कितना हो रहा है, ये देखिए टोटल 21 इंच आ रहा है, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा नीचे है, तो इतना नीचे भी नहीं रखना आपको, यहाँ पे आप रख सकते हैं। वो 12 इंच आ रहा, तो इसको आप मैक्सिमम जो है 15 इंच कर दीजिए, 16 इंच से इसको निकाल दीजिए। तो सोलह इंच कहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, तो लगभग यहाँ से निकलेगा पाइप, ठीक है। कहने का जो मेन उद्देश्य है दोस्तों वो ये है कि जो Toilet का पाइप आपका निकल रहा है, ठीक है, उसके लेवल से ये निकलना चाहिए जो ओवरफ्लो वाला पाइप है। यदि आप दोस्तों ये ओवरफ्लो वाला जो पाइप है Bathroom से निकल रहा जो पाइप है उसके ऊपर अगर आप रखते हैं ना ओवरफ्लो का, तो जो भी कचरा होगा वो बैक जाएगा आपके Bathroom में या फिर Toilet में। इसलिए ओवरफ्लो को हमेशा नीचे ही रखा जाता है उस पाइप से जो Toilet वाला आउटलेट निकल रहा है मेन वाला, ठीक है। यहाँ तक मैं आपको एक्सप्लेन कर दिया, आप लोग वीडियो में बने रहिए। अब चलिए मैं Bathroom में आपको एक्सप्लेन करता हूँ। अब देखिए वापस दोस्तों मैं अंदर आ गया, Bathroom वाला जो एरिया है यहीं से स्टार्ट होता है, ठीक है। बाहर वाला मैं दिखा दिया सबसे लास्ट पॉइंट। अब चलिए स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ, आइए।
अब देखिए यहाँ पे ये वाला जो आप स्पेस देख रहे हैं ना दोस्तों, ये जो है ना ये Toilet वाला एरिया है। Bathroom का जो ये चौड़ाई है दोस्तों छः फीट है और जो लंबाई है दोस्तों वो तकरीबन नौ फीट है, ठीक है, नौ फीट से ज़्यादा ही है। तो अभी इस एरिया में देखिए क्लाइंट का डिमांड था कि यहाँ पे दोस्तों ये इस साइड में इंडियन सादा सीट रहेगा और इधर मुझे कमोड का पॉइंट देना था। तो अब देखिए समझिए यहाँ पे कमोड का पॉइंट कैसे बनाएंगे ताकि जो है कभी भी दिक्कत ना हो और कोई भी कमोड हो दोस्तों यहाँ पे आसानी से आप इंस्टॉल कर पाए, ठीक है। यहाँ पे पॉइंट मैं बना दिया हूँ, मेजर करके आपको मैं दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए ये पीछे वाला दीवार दिखाई दे रहा है, ठीक है, प्लास्टर हो चुका है। अब इसके ऊपर सिर्फ टाइल्स आएगा। पीछे वाले वाल से देखिए यहाँ पे मेजर कर रहा हूँ मैं और देख सकते हैं सेंटर दोस्तों अभी ग्यारह इंच आ रहा है, ठीक है, सेंटर अभी ग्यारह इंच रखा हूँ। और यहाँ पे दोस्तों जब टाइल्स आएगा ना तो टाइल्स वाला अगर कवर करता है मैक्सिमम तो एक इंच कवर करेगा वो। तो अभी टाइल्स के बाद भी दोस्तों यहाँ पे दस इंच स्पेस बचेगा, किसी भी तरह का कमोड होगा यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। अब दस से दोस्तों अगर आप आगे इसको पॉइंट को रखते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, कमोड इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे पीछे गैप आएगा इसमें, जो कि काफ़ी गंदा दिखता है। तो इस बात का आप ध्यान रखिए। जो इटालियन कलेक्शन का कमोड होता है दोस्तों वो लगाने के बाद यहाँ पे टाइल्स टच होना चाहिए। तो अभी पीछे वाला ग्यारह इंच है और साइड वाला दोस्तों ये देखिए साइड वाला मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये साइड से दोस्तों अभी ये अट्ठारह इंच आ रहा है, ठीक है। तो ये मिनिमम बनाया हूँ मैं, मैक्सिमम इसको आप बीस से बाईस इंच रखेंगे इस पॉइंट को। अभी मैं मिनिमम लेके चल रहा हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे दो सेटअप बनाना है, एक इंडियन सादा सीट का, एक कमोड वाले का। तो कमोड वाला मैं आपको दिखा दिया। साइड वाले दीवार से दोस्तों ये अट्ठारह इंच है कम से कम, और पीछे वाले दीवार से दोस्तों ये ग्यारह इंच पे रखा हूँ, फाइनल दस इंच आएगा। दस इंच इधर से मिलेगा, फाइनल के बाद सत्रह इंच इधर से मिलेगा। कोई भी कमोड होगा इंस्टॉल कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद आप देखिए कमोड का जो पॉइंट है इस तरह से बनाया गया है, एक एल्बो दिया, एल्बो देखिए इसमें सॉकेट एक ही तरफ होता है, ठीक है। तो इस बात का आप ध्यान रखिए, इसका डायरेक्शन आप उल्टा नहीं करेंगे, जॉइंट को उल्टा नहीं करेंगे। जॉइंट उल्टा रखेंगे तो फिर कचरा उसमें फंसेगा। देखिए अब जो भी कचरा होगा वो इधर से ड्रेन होगा। और यहाँ पे देखिए अब मुझे दो पॉइंट देना था तो यहाँ पे टी को मैं नहीं दिया हूँ, यहाँ पे वाई टी का इस्तेमाल किया। हालांकि ये नीचे है, ऊपर नहीं भेजा गया है। अगर कोई लाइन ऊपर से आ रहा हो उसमें अगर दो पाइप को अटैच करना हो आपको तो उसमें टी नहीं बल्कि वाई टी यूज करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे टी से भी काम चल जाता, ठीक है। तो जहाँ पे टी का यूज होता है वहाँ पे आप टी यूज करिए, जहाँ पे वाई टी का यूज होता है वहाँ पे वाई टी को आप यूज करिए। सबका आपको ध्यान रखना है, ग्राहक का सामान भी नुकसान ना होने पाए, काम भी खराब ना होने पाए। पूरा जो आगे का काम मिलता है दोस्तों Plumber का, वो सब इसी के ऊपर डिपेंड होता है कि आप कैसा काम करते हैं, कस्टमर आपसे कितना सेटिस्फाई है। तो ये कमोड का हो गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इंडियन सादा सीट का पॉइंट बनेगा। इंडियन सादा सीट भी फिक्स करूंगा मैं। इंडियन सादा सीट को कैसे फिक्स किया जाता है उसका भी वीडियो मैं दिया हूँ, डिस्क्रिप्शन में है, क्लिक करके आप देख सकते हैं, प्ले लिस्ट भी चेक कर लीजिए। तो इस तरह से यहाँ पे पाइप Fitting हुआ है, कमोड का पॉइंट हो गया, वाई टी में इस तरह से दिया मैं, ये चला जाएगा इंडियन सादा सीट में। उसके बाद आप देखिए यहाँ से ये निकल के आगे जा रहा है, ठीक है, आगे जा रहा है, ये देखिए। और अभी दोस्तों इसमें स्लोप वगैरह कितना रखना है, स्लोप अभी नहीं निकाला गया है, अभी मैं आपको बता दूंगा स्लोप कैसे इसका निकाला जाता है।
कितने पाइप में कितना स्लोप आप रखेंगे, ठीक है, कम से कम और मैक्सिमम दोनों बताऊंगा। अब देखिए यहाँ से यह आगे निकलता हुआ इस तरह से आगे निकल रहा है और ये देखिए यहाँ से ये बीम दिखाई दे रहा है ना, तो यहाँ पे आप ध्यान देखिए, बिल्कुल बारीकी से समझिए जो मैं बोल रहा हूँ, आप एक पॉइंट एक एक पॉइंट को आप सुनिए, देखिए मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए ये बीम का निचला हिस्सा है, बीम का निचला हिस्सा है ना, ये देखिए देख सकते हैं आप, और पाइप यहाँ से टच होके निकल रहा है, ठीक है। अभी एक इंच का गैप आ रहा है, लेकिन इसको मैं उठा दूंगा। तो देख सकते हैं यहाँ से ये जो पाइप है ना ये टच होके निकल रहा है और स्लोप अभी आगे आपको ऐसे ही दिख जाएगा, आगे जाके काफ़ी ज़्यादा डाउन है। ये बीम का जो निचला हिस्सा है, इससे आपको पता होना चाहिए जब ये बीम की ढलाई होती है ना तो लेबल में होती है, ठीक है, ऊपर वाला भी और नीचे वाला भी। तो यहाँ पे ये बिल्कुल टच होके निकल रहा है। अभी आगे स्लोप दिखाता हूँ मैं। उसके बाद अब ये वाला जो आप पॉइंट देख रहे हैं ना, ये ड्रेनेज पाइपलाइन वाला है, यानी कि दोस्तों इस Bathroom में नहाने धोने के बाद जो भी पानी गिरेगा वो यहाँ पे गिरेगा, उसके बाद यहाँ से ये ड्रेन हो जाएगा, ठीक है। Bathroom वाला एरिया मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए देख सकते हैं ना, यहाँ पे ये कॉमन Bathroom बनाया गया है, शावर है ऊपर, यहाँ पे कंसील्ड है, तीन टैप लगा हुआ है। तो ये सब का वीडियो मैं आपको दिया था, अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करके आप देख लीजिए। तो इस Bathroom का Fitting दोस्तों कंप्लीट हो गया है। आप देखिए यहाँ पे ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, बहुत ज़रूरी पॉइंट है, आप समझिए। पहले क्या होता था दोस्तों, पहले ये पाइपलाइन को ना मेसन लोग डालते थे, तो कई बार यहाँ पे 90 डिग्री का एल्बो वो सब यूज करते थे, जबकि वो गलत तरीका होता है। 90 डिग्री का एल्बो अगर आप यूज करेंगे तो दोस्तों क्या होगा, नाली का जो बाहर नाली दिखाया हूँ आपको मैं, उसका जो स्मेल होगा ना वो Bathroom के अंदर आएगा। ग्राहक कंप्लेन करेंगे कि मेरा जो Bathroom है बदबू क्यों मारता है, ठीक है, तो वो इसी के कारण होता है। देखिए यहाँ पे ये जो नहानी ट्रैप मैं यूज किया हूँ ना, इसमें पानी स्टोर होता है, पानी स्टोर होता है, उसके बाद अब पानी को चीर के ऊपर जो भी स्मेल होगा वो ऊपर नहीं आएगा, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे ये नहानी ट्रैप यूज किया जाता है ताकि जो है स्मेल ना करने पाए। अब यहाँ पे इस तरह से पाइप Fitting करते हुए ये आगे तक जा रहा है। आगे चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए Bathroom से निकला। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दोस्तों ये क्लाइंट का डिमांड था कि ये चेम्बर देना है और यहाँ पे एक पॉइंट भी है, तो इसलिए यहाँ पे दोस्तों मैं इस तरह से टी को लगा दिया हूँ। अब जो भी पानी गिरेगा ना वो यहाँ से निकल के आगे चला जाएगा। वॉश बेसिन है, ऑप्शनल है, पता नहीं लगेगा या फिर नहीं लगेगा, ना के बराबर है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे मैं टी लगा दिया हूँ, नहीं तो यहाँ भी मैं नहानी ट्रैप यूज करता, ठीक है। जहाँ भी आपको पानी को ड्रेन करवाना हो, पॉइंट देना हो, वहाँ पे आपको 90 डिग्री का एल्बो या फिर ये इस तरह का टी नहीं, आपको हमेशा वो नहानी ट्रैप ही यूज करना है। लेकिन अभी यहाँ पे टी दिया हूँ तो ये दोस्तों यहाँ पे ये चेम्बर आएगा और यहाँ पे चेम्बर की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि दोस्तों देखिए ये स्टार्टिंग पॉइंट है, तो स्टार्टिंग पॉइंट में चेम्बर की ज़रूरत क्या होगी। फिलहाल यहाँ पे ये इस तरह से लगा दिया हूँ मैं। उसके बाद आप देखिए यहाँ पे आया, यहाँ पे वाइट टी दिया हूँ, ठीक है। वाइट टी को दे के ये सीधा लाइन आगे भेज रहा हूँ और ये वाला जो लाइन है दोस्तों यहाँ से ये जा रहा है किचन के अंदर, किचन से अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। और दोस्तों ये वाला जो है ये Toilet वाला पाइपलाइन है, दोनों पाइपलाइन आगे जा रहा है। यहाँ से ये गया है किचन में। चलिए किचन में मैं आपको दिखाता हूँ।
अब देखिए अभी दोस्तों मैं किचन में हूँ। देखिए पाइपलाइन यहाँ पे इस तरह से आ रहा है, वाई टी से कनेक्ट होके एक वाई टी दिया, 45 देंगे तब 90 तैयार होगा, ठीक है। लॉन्ग बैंड बनेगा 90 डिग्री पे, ताकि जो है कचरा वहाँ पे फंसने ना पाए। देखिए अब इस तरह से आगे आया, यहाँ पे देख सकते हैं आप चार बाई चार का नहान ट्रैप दिया हूँ। तो देखिए इसका भी ध्यान रखना आपको क्या करना है, ये जो साइड वाला दीवार दिखाई दे रहा है ना, साइड वाले दीवार और ये वाले पीछे वाले दीवार से दोस्तों एक एक फीट का आप निकाल के रखेंगे पॉइंट, यहाँ पे सेंटर में देंगे तो दिक्कत नहीं होगा। देखिए अभी एक फीट यहाँ पे है और एक फीट इधर से ले लिया मैं, देख सकते हैं ना, प्रॉपर पॉइंट को दिया हूँ मैं, प्रॉपर Fitting हुआ है। अब यहाँ पे दोस्तों सिंक का जो पानी होगा ना वो देख सकते हैं वो सीधा इसी में ड्रेन होगा। कई बार पॉइंट जो है तिरछा होता है, इधर लगा देते हैं इधर, तो ऐसा नहीं रखना है, इसको बिल्कुल बीचों बीच रखना है ताकि जो है सिंक का जो वेस्ट पाइप लगे वो सीधा इसमें चला आए। तो इस तरह से यहाँ पे किचन का भी पॉइंट मैं दे दिया। आप चलिए आगे दिखाता हूँ दूसरे वाले Bathroom में।